जिन्तों यहां मुझे इस समय किसी ने देख लिया तो समझेगा मैं डड़ पोक हूँ घर भी अकेला ने रहा सकता जो छुप-छुप के जाना होगा सोती ने किता प्यारा लग रहा है मेरा भासकार हुआ! बत्त छोर बत्त छोर! बत्त छोर! बत्त छोर! बत्त छोर! अमबा सारी अंडिया तोल दो चोर चोर कि महराज चोर हम चोर महराज चोर महराज ठिरो मलमबा तो चोर आफ है हम हमfect Хотя कहां वहां तो कोई भी नहीं है बत्ची के गक्ष में महराज शह सबते ही सूरक्षा होने के पृश्चाद भी चोर खुजगा अमारी दल्वार का है ये लीजे महाराच दल्वार चलिए आरे अम्मा देखो तो सही कौन है रुको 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 अमा शुआ तो जाना पर चाना लग रहे हैं रुकी अम्मा आदनी भी जाना पर चाना ही है तुमारा पती और तेरा बेटा है अम्मा मारने से पहले देख तो लिया करो देख लिया होता तो तेरी दुगनी बिटाई होती अर्ध रात्री में यहां क्या कर रहा है वो मैं समझ गई संसार कितना बदल गया है याजकल के पुरुष सारे के सारे पत्ने के चाकर अरे का है बच्चा चोर का है समख्षाओ बच्चा चोर का महराज कोई चोर नहीं है मैं हूँ बड़ाम बड़ी तरा मक्स्तू इदू आप तो उस चोर को पकड़ने है तू नगर में रहने वाले थे यहां क्या कर रहे हैं हाँ बबबो हम साज़ गए पंडित रामा कृष्चा साज़ गए पंडित रामा कृष्चा आप यहां अर्ध रातरी को बड़ी महराने जी वो हम सब समझ गए हाँ हम सब समझ गए नहीं नहीं अक्षमा करे किन्तू आप सब गलत समझ रहे हैं मैं तो पंडित रामा कृष्चा स्वस्ट करने की कोई आवश्रक्ता नहीं है आप आज राती नी नहीं विश्राम कर सकते हैं आप किंदू प्रातकाल होते ही आप जाईए और उस बच्चा चोर को पकड़िए हमें उसके खमाचार चाहिए जी महराज रात तकाल चली हम समझ के आप यहां क्यों आए मैं यहां तुम से मिलने नहीं अपने बासका से मिलने आये था फिर जी लेके आये क्यों आये यर्थ में मेरे निद्रा में विख ने डाल दिया बापू कोई बात नहीं अब आप भी सो जाए और मुझे भी सोने दीजिए अनिद्रा मकिष्णा महाराज को उठाए ना किसी को ऐसी सुखद निद्रा से उठाने का पाप मैं ने कर सकता हाह आप उठाएगे न मंत्री बैस हाह अब ऑब गुरुवर आप बड़े हैं आप में उठाए ह। महा मंत्री जी क्या बड़े बड़े नहीं ने.. heure Minneapolis आप उठाएगे कुतवल.. कुतवल जी आप उठाएगे हाह कुतवल तो उठाएगे मैं जो ऊठाओं खम, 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 कमाग, खम, कमाग, कमाग, कम खो मुचक कह, मेना मरज! वो, हमत्य बूभा तो, उस बलक चोर को लिए खा, रातकाल समय से पूर्व यहाँ पर आ गेते संभवता इसी कारण हम निद्रा गई थे मैं समझ सकता हूं महराज कहीं भासकर के रोने की कारण वश्ट तो आप व्यथित नहीं हुए हां महराज हमें भी ऐसा प्रतीत होता है कि यह भासकर के कारण ही आपकी निद्रा पूरन नह अब भला हमें व्यथित कैसे कर सकता है जी समस्तर राज्य समालते हैं हम एक राजा को एक बालक व्यथित नहीं कर सकता है वासकर सुखनें की गाजमत वह सब छोड़ी है आप पंडित रावकृष्णा आप हमें यह बताईए कि आपको उस बालक चोर के विशे में कोई सूचना मिली बड़ा ही चतुर चोर है महराज क्या बता है मापको बड़ा ही चतुर कोई साक्षे ही नहीं छोड़ता है पूर्ण रात्रियम ढूंते रहे महराज एक ख्षण के लिए भी हम सो नहीं पाए फिर भी गुरुवर सारी रात्री बजनी देवी का नाम भज रहती और ख़़ाते मारे लिए वह सत्यकादरी शीन साथ है आप किया चाहते हैं मंत्रिवर अब नहीं नहीं गुरुवर हम तो आपकी प्रशनसा कर रहे थे देखिए न आप बिना सोय भी कितने स्वस्प्रती तो रहे और पंडित रामकृष्ण को देखिए इतनी निद्रा करने के बाद भी इतने अस्वस्थ हां मंत्रिवर क्योंकि सारी कि रात में उस काले साय वाली चोरनी के विशे में सोच रहा था आपको कैसे पता कि वो चोर है या चोरनी है ऐसे यह आपको काम मिली पंडित रामकृष्ण मेरे घर से मिली महराज जब वो भासकर को चुराने के उद्देशी से मेरे घर आई थी पंडिता पंडित रामकृष्णा लाईये यह पाइल हमें दीचे मसली है यह हमारे पास रहने दीजिए हम पूर्ण चानमिन करेंगे उसके कोई आवश्यक्ता नहीं है गुरुवर महराज मुझे लगता है चोरनी भजनी देवी ही है ची भजनी देवी भजनी देवी भजनी देवी की पायल हाँ वो काले साय में मेरी दृष्टी के समक्ष थी महराज नहीं महराज वो हमारी आँखों के समक्ष थी जब वो सारे बच्चे चोरी हुए थे तब भजनी देवी भजन कर रही थी अरंद गुरुवर वहाँ पर तो केवल त्रियों को निमंत्रित किया गया था लेमनी दुनिया पैर पे कुलाडी मारती है हमारी गुरुजनी कुलाडी पे पैर मारती है अपनी ब्रह्म द्रिष्टी से महारा अपनी ब्रह्म द्रिष्टी से हमने सब देख लिया हमारा और हम पुर्ण विश्वास के साथ क्या सकते हैं हमारा कि इतने साध्विक इस्त्री ऐसा विबत सकार्य कर ही नहीं सकती जी गुरुवर हर चमकने वाली वस्तू स्वर्ण नहीं होती है परंतु ये स्वर्ण ही है जी माराज इतना भजन कीर्टन करने वाले इंसान का मन तो वैसे ही स्वर्ण सा पवित्र हो जाता है अब देखिए दिन रात भजन करने वाली इस तरी के विशे में आप ऐसा कैसे कह स पंदित रामा कृष्णा गुरुवर स्वर्ण कीजी महाराज जिस दिन भजनी देवी आई उसी दिन चोडनी भी आई ये भी महिला वो भी महिला जैसी ध्वनी इस पाईल की है जैसी ही ध्वनी उनके पाईल की भी है फिर तो सारा संदेह उन्हीं पर जाता है ना मार्तिन संधे पर आप किसी पर आक्षेप नहीं लगा सकते, पंडित रामाकृष्णा गुरुवर्सति कह रहे हैं, पंडित रामकृष्णा हम ऐसे ही किसी पर आक्षेप नहीं लगा सकते हैं और यदि आप आक्षे प्लगाई रहे हैं तो हमें उसका प्रमान चाहिए मरन रहे संदे नहीं प्रमान पंडित रामकृष्णा जी माराज मैं प्रमानित कर सकता हूँ कैसे मेरे घर पर भासकर को चुराने के उद्देश्य से आई चोरनी के हाथ में चोट लगी थी जिसे मैंने भली भांती देखा था मुझे पूर्ण विश्वास है कि वो चोट भजनी देवी के हाथ में भी है पंडित रामकृष्णा यदि वो चोरनी नहीं हुई तो गुरुवर पंडित रामकृष्णा ये विशे बहस से नहीं सुलजने वाला इसके लिए जांच करनी होगी मामंद्री जी महराज हम चाहते हैं कि आप जाएं पंडित रामकृष्णा और गुरुवर के साथ और जांच कीजिए कि पंडित रामकृष्णा का संदय है संदय है या सत्य जो आज्या महराज क्या बात है गुरुवर इतना क्यों सच दज रहे हैं बचनी देवी के लिए हैं हमारा कहने का तात परे है कि हम उनके लिए कोई भेट नहीं लेकर आएं खाली आता लो गोटवाल जी ला रहे हैं ना बेडियां एले आपका खेप सिद्ध हो जाने दीजे पंडित क्रिश्णा उसके बाद पहनाईएगा बेडियां हो जाएगा हो जाएगा सित्ध मनी बेडियां समझा हमारे गुरुजी वर्माला पहनने की तयारी में हैं अहू भग्ये हमारे की आपने हमारे दर्शन पाने की प्रात्ना स्विकार कर ली गुरुजी गुरुजी आप उल्टा बोल रहे हैं हमारा मनतव यह है कि आपने आपके दर्शन पाने की हमारी प्रात्ना स्विकार कर ली देखिये, जान भूज का चुपा रहे हैं अब क्या करेंगे पंडित रामकृष्णा? देवी, आपने अपने दर्शन तो दे दिये अब अपने इन हाथों से अपने कृष्ण का नहिया के दर्शन भी करवा दीजिये क्यों नहीं, अवश्च्ण यह उपाय तो काम नहीं, आया पंडित रामकृष्णा? प्रभू की भोली सी, प्यारी सी भग्त पर लांचन लगाने का कोई भी उपाय काम नहीं, आता पंडित रामकृष्णा चलिए, चलिए, अधर चलिए दर्शन कर लीचिए आप सबके दर्शन हो गए हो, तो हम जाए, हमारे ध्यान का समय हो रहा है अंडित रामकृष्णा, कुछ कीजी, अउस्सर निकलता जा रहा है एक्षिन देवी सबने कहा, आप अत्यन्त चमतकारी है सभी की मनों कामनाएं पूर्ण करती है इन तो मुझे विश्वास नहीं हुआ ये अखरोग अचानक किश्मिश कैसे बन गया आज आपके मुख का तेज देखकर विश्वास होई गया कि आप सचमुच चमतकारी है अवाय सदूती पंडित रामा क्रिश्ण आप सभी की मनों कामनाएं पूर्ण करती हैं मेरी भी कर दीजिए अपने इन शुब हातों से प्रभु का प्रसाद इस पंडित को भी दे दीजिए अवश्य क्रिश्ण कनहिया का प्रसाद आपको अवश्य मिलना चाहिए धन्यवाद अब हमें आग्या दीजिए पंडित रामकिष्णा अब महराज को क्या उत्तर दोगे बोलिये पंडित रामकिष्णा कोई प्रमान मिला इसकार थिये हुआ कि आपका संध्य है केवल लेक संध्य ही था महराज हमने पूर्व में ही कहा था वो ऐसा कर ही नहीं सकती आपने ऐसा पहले कुछ नहीं कहा था गुरुवर कल तक तो आप उसे ढोंगी कह रहे थे आज आप उनका पक्ष ले रहे हैं हाँ हम ले रहे हैं पक्ष अवश्य ले रहे हैं पक्ष महराज हम उसके सात्विक मन का पक्ष ले रहें उसका नहीं इसकार तो यह हुआ कि हमने जहां से आरंब किया था हम वहीं जाके खड़े होगे उस चोर रव या चोर नी जो भी उसे पकड़ने के लिए हमारे पास कोई भी साक्ष नहीं है है महराज है ना अवश्य है वो पायल राय प्रण्डित रामकिष्णा वो पायल हमें दे दीजिए हाँ अदे वो पायल कहां गई कदाचित वहीं गिर गई महराज हाँ को गई क्या अड़ित रामकिष्णा तो पायल इस प्रकार से कैसे को सकती है अड़ित रामकिष्णा कहां गई वो पायल पता नहीं है भगवान अड़ित रामकिष्णा इतनी लापरवाही तो में हाँ तुम्हें यह आने से मना किया है आप इतना चिंति त्यों हो दिया दिदी हम सब संभाल लेंगे अमारी प्यारी बहना एक पायल तो नहीं संभाल सके इतना कठिनाई भारा कारी एक कैसे संभालेगे कितना चतूर है वो पंडित रामकिष्णा पकड़ लेता तो मुझे पकड़ेगा दुनिया की सबसे बड़ी चोर को हिक पायल नहीं संभाल सका मुझे क्या पकड़ेगा वो पंडित ए बंदू ये क्या क्या रामा इक ही साक्षे था उसे भी खो दिया होया नहीं है बंदू छोड़ा है उसे कभी ग्याद नहीं होगा कि असली चोर कौन है हो ना हो उस पायन से ही ग्याद होगा कि असली चोर कौन है समझा क्याद कि असली चुझा क्या टावाद बंदू झाल झाल